Hello everyone, welcome to our cooking channel cook with KaurD। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बेसन का हलवा। बेसन का हलवा अक्सर लोग पानी में बनाते हैं, आज हम ये हलवा बनाएंगे दूध में। तो बेसन का हलवा जब दूध में बनाया जाता है तो इसका जो टेक्सचर आता है ना, ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा ये soft हलवा बनता है, बहुत ही मुलायम बनता है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो एक बार आप जो बेसन का हलवा है इसको दूध में ज़रूर बनाकर देखिएगा, एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए आपने कोई भी एक कप या कटोरी मेज़रमेंट के लिए ले लेना है। तो हमने एक कटोरी ले लिया और आधा कटोरी हमने लिया है desi ghee। Desi ghee में जो हलवा सबसे बेस्ट बनता है, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। जैसे ही घी थोड़ा गर्म हो जाता है तो इसमें हम एक कटोरी डालेंगे बेसन। जिस कटोरी से हमने आधी कटोरी घी लिया था, सेम कटोरी से हमने एक कटोरी ले लिया बेसन। अभी हम गैस का फ्लेम कम रखेंगे और इसको आपने ऐसे लगातार चलाते हुए भून लेना है। हलवे में जो घी थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ही डाला जाता है, जिससे हलवा बहुत अच्छा बनता है, टेक्सचर बहुत अच्छा इसका आता है। तो हमने इसको ऐसे लगातार चलाते हुए भून लेना है। और बेसन के भुनने का आपको पता कैसे चलता है, एक तो ये घी को बिल्कुल ही छोड़ना स्टार्ट कर देगा, कलर इसका थोड़ा चेंज होगा और बहुत ही प्यारी सी इसमें से खुशबू आने लग जाएगी, तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा। ये देखिए, अब इसने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और पहले से भी ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में लग रहा है ना, तो इससे हमें पता चल जाता है कि बेसन है जो अच्छी तरह से भुन चुका है। ये देखिए, सारा इसने घी छोड़ दिया। और बेसन को भूनते टाइम आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना, गैस का फ्लेम बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं करना, लो फ्लेम पे हमने बेसन को है जो भूनना है। जब प्यारी सी खुशबू आने लग जाएगी तो पता चल जाएगा बेसन भून चुका है। तो ये देखिए, बेसन है जो अच्छी तरह से भून चुका और कितना लिक्विड ही हो गया ये पूरा इसने घी छोड़ दिया है। तो अभी हम इसमें आधी कटोरी डालेंगे चीनी। आधी कटोरी चीनी है जो इतने हलवे के लिए बिल्कुल ठीक है, इतना मीठा आप ज़्यादा पसंद करते हो तो इसमें ज़्यादा चीनी भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर के लिए हम चीनी को बेसन में ऐसे मेल्ट होने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दूध। तो ये मैंने डेढ़ कटोरी इसमें जो दूध डाल दिया है। सो सॉरी, अचानक से जो कैमरा बीच में बंद हो गया था, तो दूध जब हमने इसमें डाला है वो इसमें रिकॉर्ड नहीं हो पाया। तो जैसे चीनी थोड़ी उसमें मेल्ट हो जाती है बेसन में, आपने डेढ़ कटोरी इसमें है जो दूध डाल देना और इसको ऐसे लगातार चलाते रहना। लगातार चलाने से क्या होगा, इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं बनेंगी। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, लगातार इसको ऐसे चलाना है। जब हम लोग बेसन का हलवा ना दूध में बनाते हैं तो इसका जो टेक्सचर आता है ना, जो सॉफ्टनेस आती है, बहुत ही ज़्यादा ये yummy बनता है, बहुत ही मुलायम बनता है। और कलर देखिए हमारे हलवे का कितना प्यारा आ चुका है। तो आप भी इसको एक बार दूध से ना बनाकर ज़रूर देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि दूध का हलवा आपको जो है, बेसन का हलवा जब आपने दूध में बनाया तो वो कैसा बना। और ये देखिए हलवे ने जो अभी थोड़ा ये पकना स्टार्ट हो गया है और साइडों से इसने कढ़ाई को भी है जो ये देखिए छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। थोड़ी देर के लिए हम इसको और पकाएंगे।
और साथ में हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने जो थोड़े से बादाम लिए हैं सात आठ, और सात आठ लिए थे मैंने पिस्ता। ये देखिए, उनको ऐसे बारीक कट कर लिए। थोड़े से ये मिला देते हैं इसमें। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने garnishing के लिए बचा कर रख लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स हैं जो आप इसमें अपनी पसंद के डाल सकते हैं। किशमिश ऐड कर सकते हैं आप इसमें, काजू ऐड कर सकते हैं। और ना एक चीज़ और आ, हमारे घर में तो बेसन का हलवा ऐसे बनता है जैसे सपोज़ करो किसी को हल्का सा भी कोल्ड है, थोड़ा जुकाम की प्रॉब्लम होगी है ना, तो बेसन का हलवा दूध वाला जो हम लोग बनाते हैं, जैसे रात को आप सोने से पहले इसको खाओ, उसके बाद फेस पे कोई कपड़ा वगैरह ढककर थोड़ी देर के लिए सो जाओ, तो उससे अगर हल्की सी जुकाम की प्रॉब्लम होती है तो वो भी ठीक हो जाती है। तो ये लीजिए हमारा बेसन का हलवा है जो बनकर बिल्कुल रेडी है। ऊपर से मैंने गार्निश कर दिया है इसको पिस्ता और बादाम से। और एक बार आप इस हलवे का जो टेक्सचर देखिए, देखिए कितना ज़्यादा soft बना ना। देखने में जितना yummy लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा कहीं टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को एंजॉय कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जब ये आप हलवा बनाते हैं तो इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। गर्म हलवा ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। जल्दी ही मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर। घर पे रहिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए, खुद का ध्यान रखिए।